हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Current Affairs शुरू करते हैं। आप लोग लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। शुरू करते हैं। विश्व व्यापार संगठन का बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन। देखिए जो डब्ल्यू टी ओ है, इसका मंत्री स्तरीय सम्मेलन होता है, ये प्रत्येक दो वर्ष पे होता है, प्रत्येक दो वर्ष पर होता है। और इस बार का जो ये आयोजन हुआ है ये चार वर्ष के अंतराल पे हुआ है और ऐसा कोविड के वजह से हुआ है। चार वर्ष के अंतराल पर डब्ल्यू टी ओ के मंत्री स्तरीय सम्मेलन हुआ, यह जिनेवा में हुआ है। जिनेवा स्विट्जरलैंड की राजधानी है, राजधानी नहीं है, एक शहर है, जिनेवा में हुआ है। और सर्वोच्च नीति निर्धारक मंत्री स्तरीय सम्मेलन में मछली पालन के सब्सिडी को लेकर के, मछली पालन के सब्सिडी को लेकर विकसित देश और विकासशील देश के मध्य बातचीत चल रही थी। विकसित देश जहां मछली पालन में सब्सिडी नहीं देना चाहते हैं, बंद कर देना चाहते हैं, वहीं विकासशील देश के मध्य जो बातें थीं, विकासशील देशों के बात भारत रख रहा था और भारत ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि मछली पालन में विकासशील देश पच्चीस प्रतिशत सब्सिडी देते रहेंगे, क्योंकि विक-, जो विकसित देश हैं उन्होंने पहले ये व्यवस्था करके और अब अपना इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत कर लिया है, तो दूसरे माध्यम से वो पैसा देने की कोशिश कर रहे हैं। और विकासशील देश के पास में डायरेक्ट ही व्यवस्था है, उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है, इसलिए हम इसे समाप्त नहीं कर सकते। और भारत ऐसा करने में सफल भी रहा, वो विकासशील देशों की बातों को रखने में सफल रहा और पच्चीस प्रतिशत की जो सब्सिडी है मछली पालन में, उसे बनाए रखने की बात में भी वो अपने सक्षम रहा। जिनेवा में संपन्न हुआ जो बारहवां मंत्रिस्तरीय सम्मेलन था, भारतीय दल का नेतृत्व कर रहे थे वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल। भारतीय नेतृत्वकर्ता यानी जो भारतीय दल गया था, भारतीय दल का नेतृत्व कर रहे थे हमारे केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल। सर्वोच्च नीति निर्धारक मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन दो दो वर्षों के अंतराल पे किया जाता है। भारत ने मछली पालन में विकासशील देशों के साथ 25 प्रतिशत सब्सिडी बनाए रखने का पक्ष रखा था और यह पक्ष रखने में वो सफल रहा। अगला पॉइंट है 2022-23 के लिए खरीफ फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य। न्यूनतम समर्थन मूल्य कौन सिफारिश करता है? तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है। और इसकी सिफारिश सरकार को की जाती है। अब सरकार की जिम्मेदारी है कि उसे माने या ना माने। तो कृषिगत लागत एवं मूल्य आयोग के द्वारा समर्थित होता है और इस बार का जो कृषि आयोग के द्वारा मूल्य बताया गया है, खरीफ फसलों के लिए सामान्य धान 2040 रुपया और ये इसमें 100 रुपया बढ़ा है, यानी 2021-22 में 2021-22 के जो खरीफ फसल थे उसमें जो सामान्य धान था वो नौ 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 सौ चालीस रुपया था, सॉरी उन्नीस सौ चालीस रुपया, और उन्नीस सौ चालीस रुपया में इस बार सौ रुपया बढ़ा दिया गया। जब सौ रुपया बढ़ा दिया गया तो दो हज़ार चालीस हो गया, यानी इस बार का सामान्य धान का जो मूल्य है वो दो हज़ार चालीस है और धान ग्रेड ए धान ग्रेड ये है दो हज़ार साठ रुपया, इसमें भी सौ रुपया बढ़ाया गया है, यानी ये भी उन्नीस सौ साठ रुपया था। धान ग्रेड ये क्या है? धान ग्रेड ये वो प्रोडक्ट है जिसमें विटामिन ए की प्रचुर मात्रा है, यानी प्रसंस प्रसंस्कृत या प्रशंसित, इसमें विटामिन ए की प्रचुर मात्रा पाया जाता है। ये मॉडिफाई करके बनाया गया धान है, तो इसकी जो कीमत है दो हज़ार साठ रुपया है। और लघु किसान, मध्यम किसान, न्यून किसान, सभी किसानों से सरकार वसूली करेगी। तो धान की कीमत कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो दोनों के मध्य में इस बार का अंतर जो है बीस रुपया का है, ग्रेड ए में और सामान्य धान में, लेकिन दोनों में बढ़ोतरी सौ सौ रुपया की हुई है। यानी ग्रेड ए की कीमत दो हज़ार साठ रुपया है और सामान्य धान की कीमत दो हज़ार चालीस रुपया है। सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है तिल में, सर्वाधिक वृद्धि तिल में हुआ है। कितना हुआ है? पाँच सौ तेईस रुपया। पाँच सौ तेईस रुपया वृद्धि करके इसकी कीमत अठहत्तर सौ तीस रुपया कर दिया गया है। यानी अब बाईस तेईस में तिल जो है इस सात हज़ार आठ सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल के रूप में बिकेगा। यानी इसमें कीमत सर्वाधिक वृद्धि की गई है पाँच सौ तेईस रुपये की। और सबसे कम वृद्धि, सबसे कम वृद्धि मक्का में किया गया है। मक्का में मात्र बानवे रुपये की वृद्धि की गई है। मक्का में मात्र बानवे रुपये की वृद्धि की गई है। अब यह उन्नीस सौ बासठ रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा, उन्नीस सौ बासठ रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा। तो यहाँ पे हो सकता है इस तरह के क्वेश्चन पूछे कि सर्वाधिक खरीफ फसलों में सर्वाधिक वृद्धि किस फसल पे किया गया, तो तिल पे किया गया है पाँच सौ तेईस रुपया, और सबसे कम वृद्धि मक्का पे किया गया है बानवे रुपया। यानी कि सर्वाधिक वृद्धि सात हज़ार आठ सौ तीस रुपया यानी पाँच सौ तेईस के साथ में है, और मक्का में उन्नीस सौ बासठ के साथ यानी सबसे कम बानवे रुपया का वृद्धि हुआ है। वहीं तूर, यानी तूर मतलब अरहर, अरहर को तूर कहा जाता है।
तो तूर छाछठ सौ रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा, इसमें तीन सौ की वृद्धि की गई है। और मूंग सात हज़ार सात सौ पचपन रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा, इसमें वृद्धि चार सौ अस्सी रुपया किया गया है। वहीं उड़द में तीन सौ की वृद्धि की गई है, ये भी छाछठ सौ रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा। और कपास जो है, जो मध्य रेशा है, ये छः हज़ार अस्सी रुपया प्रति गट्ठा बिकेगा, इसमें तीन सौ चौवन रुपये की वृद्धि की गई है। और जो लंबे रेशे के कपास हैं, ये छः हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया प्रति कट्ठा बिकेगा, इसमें तीन सौ पचपन रुपये का जो है वृद्धि किया गया है। अगला पॉइंट है, अमृत सरोवर निर्माण में उत्तर प्रदेश शीर्ष स्थान पर है। पानी के संरक्षण को लेकर के अमृत सरोवर योजना शुरू किया गया था। ये केंद्र की योजना है और पानी को लेकर के महत्वाकांक्षी योजना है। इसमें उत्तर प्रदेश शीर्ष पर है। उत्तर प्रदेश में अभी तक आठ हजार चार सौ बासठ सरोवर यानी तालाब बनाए जा चुके हैं, तालाब बनाए जा चुके हैं। और भा और भारत में उत्तर प्रदेश का जो लक्ष्य है 1.20 लाख तालाब बनाने का है, जो कि देश में सर्वाधिक है, देश में सर्वाधिक है। यानी उत्तर प्रदेश अभी तक आठ हज़ार चार सौ बयालीस अमृत सरोवर यानी झीलों के निर्माण के मामले में पहला स्थान देश में प्राप्त किया है और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। वहीं मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर है, जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर तीसरे स्थान पर है और राजस्थान चौथे स्थान पर है, तमिलनाडु पांचवें स्थान पर है। यानी जो क्रमशः है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और तमिलनाडु, ये क्रम है अमृत सरोवर बनाने में। उत्तर प्रदेश एक नंबर पे है, मध्य प्रदेश दो नंबर पे है, जम्मू कश्मीर तीन नंबर पे है, राजस्थान चार नंबर पे है, तमिलनाडु पाँचवें नंबर पे है। यानी ये क्रम है पाँच नंबर पे। और जो लक्ष्य भी है, लक्ष्य लक्ष्य में भी उत्तर प्रदेश शीर्ष पर है, क्योंकि एक लाख बीस हजार one point two zero lakh सरोवर बनाए जाने हैं यूपी में, जो पूरे देश में सर्वाधिक है। अब उत्तर प्रदेश में कौन सबसे आगे है? तो उत्तर प्रदेश में आठ हज़ार चार सौ बासठ जो तालाब बनाए गए, उसमें उत्तर प्रदेश के भीतर लखीमपुर खीरी सबसे आगे है। लखीमपुर खीरी ने दो सौ छप्पन अमृत सरोवर बनाने, बना करके तैयार किया है और वही प्रदेश में पहला स्थान हासिल किया है। दूसरे स्थान पर 244 अमृत सरोवर के साथ में गोरखपुर है दूसरे स्थान पर, और प्रतापगढ़ 231 तालाबों के साथ तीसरा स्थान प्राप्त किया है। प्रदेश में 1.20 लाख सरोवर विकसित किए जाएंगे, जो देश में सर्वाधिक है। अगला पॉइंट है लोहिया साहित्य सम्मान 2021। लोहिया साहित्य सम्मान 2021 उत्तर प्रदेश में डॉक्टर बुद्धिनाथ मिश्रा को दिया गया है, जो देहरादून उत्तराखंड के रहने वाले हैं, जो देहरादून उत्तराखंड के रहने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।